हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज हम मिलकर बनाते हैं tissue paper का क्राफ्ट। यहाँ सबसे पहले मैंने तीन टिश्यू पेपर्स को लिए हैं, फिर इन्हें सेंटर से कट कर लिया है। सेंटर से कट करने के बाद हमारे पास छः सेपरेट लेयर्स हो जाएंगी। अब इन लेयर्स को वन बाय वन एक के ऊपर अच्छे तरह से सेट करना है। फिर मैंने इसे कुछ इस तरह से फोल्ड किया है, आप वीडियो में देख सकते हैं। शुरू से लेकर एंड तक हमें इसी तरह फोल्ड करते जाना है। फोल्ड होने के बाद हम इसे रबर की हेल्प से बांध देंगे। रबर बहुत ज़्यादा टाइटली पैक नहीं करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से। फिर उसे हम सेंटर तक ले आएंगे। अब मैंने पेन की हेल्प से दोनों साइड में कुछ इस तरह से कर्व का शेप दे दिया है। अब सीज़र की हेल्प से दोनों ही साइड्स को मैं कट कर लूँगी। कटिंग होने के बाद ये एक flower का बेस स्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। इस तरह से देखिए मैंने इसे दोनों साइड से ओपन कर लिया है और अब ये flower का बेस स्ट्रक्चर रेडी है। अब हमने जिस तरह से छः टिश्यू पेपर्स की लेयर सेट की थी, उसी तरह हम छः tissue paper की लेयर्स को वन बाय वन ओपन करेंगे। ओपन करते वक्त हमें ध्यान रखना है ये फट न जाए। Tissue paper बहुत ही नाजुक होते हैं, इसीलिए उसे बहुत केयरफुली हर लेयर्स को ओपन करना है। फिर देखिए हमारा flower रेडी है। आप इसे चाहे तो और अट्रैक्टिव लुक देने के लिए ऊपर की तरफ ब्रश पेन की हेल्प से अपना मनचाहा कलर भी कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पिंक एंड पर्पल दो शेड्स का यूज़ किया है। मुझे तो ये ऊपर से जो कलर किया है उससे ये बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव पीस लग रहा है। आप चाहे तो इसे बिना कलर के भी बना सकते हैं। तो बताइए आपको कैसा लगा ये वीडियो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching, bye bye.